आपको भी प्रोग्राम बनाने में हो रही अदिक्कत, यानि कि राइटर प्रोग्राम देखते ही दिमाग काम करना बन को रहे हैं, देखिए क्या होता है ना, बहुत सारे बच्चों की यह प्रॉब्लम है, बीटेक, एमटेक जो एमसी यह कर रहे हैं, उनको प्रॉब्लम आती जो आपको समझ में तो आती है, कि इन में करना क्या है, लेकिन कोडिंग नहीं हो पाती है, यानि हम प्रोग्राम को कर नहीं पाते हैं, बहुत सारे बच्चे तो पुरा पुरा क्वेशन लिखके ही बैठे रह जाते हैं, रीजन क्या है कि हम प्रोग्राम नहीं कर पाते हैं, इस वीडियो में मैं यह कवर करने वाला हूं वैसे क्या होता है न कि सबसेबड़ी दिक्कत कहां पर होती है यह बादि होती है यानि के अगर हम प्रोग्रामिंग सीखते हैं तो दिक्त सुरू आज से ही शुरू हो जाती है अगर हम वहीं पर सुधार करना शुरू कर देना तो हम प्रोग्राम बना सकते हैं, हम कोडिंग लिक सकते हैं, करना क्या होगा, तो जब आप कोडिंग पढ़ रहे हो, या आपने पढ़ भी लिए हैं, आज आप उसको सुधारना चाहते हो, आप सुरू से करो, आप को जो पढ़ा नहीं कई कंडिशन पढ़ा नहीं और वह सीधे क्या उसको लूप का मैंने प्रोग्राम दे दिया कभी नहीं कर पाएगा आगे और भी पढ़ता जा रहा है लेकिन वह कोड नहीं कर पारा है तो प्रोग्मम ही हाँ से आती है कि हम बीच से पढ़ना सुरू कर देते हैं और coding ऐसा है ना coding ऐसा एक पढ़ने का process जिसको सुरू से पढ़ना होता है अगर मैं आपको basic पढ़ा दूँ शुरुवात का दो चार चीजे पढ़ा दूँ operator पढ़ा दूँ variable पढ़ा दूँ और सीधे मैं आपको लेके आजाओ लूप पे और वहाँ पे मैं if else की programming दे दूँ तो sure है आप फास जाएंगे तो हमको problem कहां से हो रही है problem हमको सुरू से हो रही है तो आपको क्या करना ना जब आपको coding कर रहे हो तो आप सुरू के topics को पढ़ोगे सुरू के topic से पढ़ो और एक भी topic को skip न करो और हर एक topic पे जैसे कि मानले जब variable पढ़ाया गया है variable पे कम से कम उस variable को 10 तरह से print कराओ उस variable का 10 तरह से use करो हो सकता है आपको operator पढ़ाया गया हो operator के 10 program ढूँड के teacher से मांगो ना 10 program ढूँड के उसे implement करो तब जाके मैं guarantee लेता हूं कि आप operator के program कर पाओगे आपको अगर if else पढ़ाया गया है अब क्या सीधे else if कर सकता है आप नहीं कर सकता है अगर उसे if नहीं पता है अगर वो step wise नहीं पढ़ाया अगर यू बच्चे को if नहीं पता है तो वो if else कहा से करेगा पहले इफ पता होना चाहिए फिर if else पता होना चाहिए तब जाके बच्चा आगे if else की पूरी conditional statement की कर सकता है looping के लए यह कि looping हर जगहाँ अधिक्तम language में देखता हूँ while और for तो रहता ही रहता है चाहिए वो python हो चैए वो c हो चाहिए वो c++ हो चाहिए वो java किसी भी लेंग्मी बेखो ना तो यह दो लूप तो रहते ही रहते हैं ford यहांपे do while c-plus plus और java में होते है greater than B, हम greater than यहीं समझ पार हैं, तो कहां से कहां तक चलेगा है अब क्या होता है लूप में आके हम फच जाते हम सबस्दाए है, मैंने कहा कि एक से लेके दस तक प्रिंट करा जो, तो अब क्या करना है, आपको उसी फज़ाएगा क्योंकि वह वैरियबल पढ़ा ही नहीं और एरे जो होता है वह वैरियबल ऑफ कलेक्शन वैरियबल का कलेक्शन होता है तो हमने वैरियबल देखा नहीं तो हमको एरे में प्रॉब्लम होई जानी है क्योंकि एरे कलेक्शन ऑफ वैरियबल होता है तिसरी न पढ़ने की वजह से ही coding करने में problem आती है तो आपको कैसे coding start करना है, आपको coding start करने के लिए सबसे पहले आपको starting से पढ़ना, starting से मतलब कि जब से coding आपको पढ़ाई जारी है, जो programming आपको पढ़ाई जारी है वहाँ से पढ़िए, तब आप code कर पाओगे, otherwise नहीं कर पाओगे वैसे मैं बता दू, अगर आप coding करना चाहते हो ना, और नहीं समझ में आता है तो आप सुरुवाद करो HTML से HTML पढ़ने के बाद से CSS पढ़ो, Java script को यहां पर रोग दो, इसके बाद से C language पढ़ो, C language पढ़के फिर आप Java script में आओ, बहुत मैज़दार तरीके सोझना आएगा, और C के बाद से C plus plus पढ़ लेते हो, Java पढ़ लेते हो आपकी programming इसके लितनी तगड़ी हो जाएगी कि आपको Java script तो आप चुटकी में पढ़ सकते हैं, तो मेरा यह मानना है कि आप पूरे देश में पढ़ो सुरुवास से पढ़ो, कैसे बनाना है कैसे code लिखना है, कैसे program करना है यह सब धूरना बंद कर दो सिर्फ सुरुवास से programming करो कम से कम यह ठान लो कि मुझे कम से कम 200-300 program बनाने ही है किसी programming language में मेरी guarantee है, आप अच्छे सकूर कर पाओगे ऐसे ही logical बातों के लिए दुरके सिर्फ साथ बने रही है थैंक्स पर watching, like, share, subscribe, please, bye-bye